हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि अच्छे होंगे। स्वागत है मेरे नेक्स्ट ब्लॉग में दोस्तों। और सुबह के आठ बज रहे हैं और मैं आया हूँ माँ गंगा किनारे। और आइए आप लोग को भी दर्शन कराते हैं दोस्तों। ये देखिए कितना अच्छा व्यू है माता गंगा का। और इधर देखिए ये किनारा है और किनारे देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ काफ़ी प्लास्टिक के बोतल, चप्पल, टूटे गिलास वगैरह, कूड़ा करकट बह के आया है, जो कि बाढ़ होने पे आता है। उसके बाद जब पानी कम होता है तो किनारे जमा हो जाता है दोस्तों। तो ये कोई शहर का किनारा नहीं है दोस्तों, ये गांव देहात का किनारा है। देखिए जब गांव देहात के इतना किनारे गंदगी है तो शहरों में तो ज़्यादा होता होगा दोस्तों। ये देखिए सब किनारे हैं दोस्तों। तो दोस्तों आइए हम आपको दिखाते हैं कितनी गंदगियां हैं। ये देखिए वहाँ कपड़ा में कुछ बांध के गंगा में प्रवाहित किया गया है। और ये देखिए दोस्तों, ये जो लकड़ी देख रहे हैं, ये शव का दाह संस्कार करने के बाद जो बचता है तो बाढ़ होने पे गंगा में बह के फिर अपना पानी जब कम होता है तो किनारे लग जाता है दोस्तों। ये देखिए, ये दोस्तों सब मछली पकड़ने वालों का है दोस्तों। और तो दोस्तों सरकार योजनाएं चला रही हैं गंगा स्वच्छ अभियान का, और सबसे थोड़ा गंगा में सफाई देखने को मिला है। और इतनी गंदगी होने के बावजूद भी गंगा का पानी इतना साफ़ है, स्वच्छ है। आइए आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये देखिए इतना साफ पानी है दोस्तों। और तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, सभी की गंगा से आस्थाएं जुड़ी हैं माता गंगा से। और लोग कहते हैं माता गंगा में स्नान मात्र से पाप धुल जाते हैं दोस्तों। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, गंदगी में नहीं फैलाना चाहिए गंगा में, और स्वच्छ रखना चाहिए। देखिए कितना अच्छा लग रहा है व्यू। काफ़ी दिनों बाद हम यहाँ पे आए हुए हैं दोस्तों। तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करते रहिए दोस्तों, सपोर्ट करिए। और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।